हेलो फ्रेंड सीजी वेसी हैं यूटूब चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है चले 36 सिक्षक भलती 24 क्लासे भी स्टार्ट हो चुकी है आप सभी को पता है कि हम लोग ने अपने जो टॉपिक वाइस टार्गेट टेस्ट पेज में कम्प्यूटर स्टार्ट किया यूटूब से लेकिन मैंने देखा कि बहुत सारी यूटूब में ऐसे वीडियो है जिन से आप पढ़ रहे हैं लेकिन फ़र देटेल कवर नहीं कर रहे हैं और क्योंकि आप सभी को पता है कि सिक्षक भलती में जो कम्प्यूटर का एहम रोल है यह आपके सेलेक्शन में एक बोले तो एक बूश्टर की तरह काम करता है क्योंकि इसमें 10 में 10 लाया जाता है मैं जो हमारी इस्टुएन 10 में से 9-10 ऐसे ही लेके आया थे लास्टर जितने भी हम लोग ने तैरी करवाय थे इतने सारे कोश्चन हम लोग आप प्रैक्टिस करा देंगे कम्प्यूटर में क आपके 10 में से 10 कहीं नहीं जाएंगे तो इसके लिए आपको थोड़ा सा डीटेल से लिए बस एक बार कम से कम पढ़ना जोर रही होता है इसलिए अभी हम लोग ने सबसे पहले अपने टॉपिक वाइस टार्गेट टेस्ट बैच में कम्प्यूटर को स्टार्ट करने का रिविजन आएगा एक दो मैने बाद फिर इसका रिविजन का समय आएगा दुबारा जब साइकल में हमारा कम्प्यूटर आएगा तो फिर से आपका रिविजन हो जाएगा तो ऐसे करके इसको पक्का कर लेते हैं पहले 10 में 10 नंबर क्योंकि बहुत इंपॉर्टन मैं 12 बो कर रोय गया है जो पूरा डिटेल में रहेगा पूरा रामबाण की तरह सिद्ध होगा हर एक्जाम में काम आएगा तो आप ध्यान से इसको पढ़िएगा पूरा उंतीम देखेएगा ठीक है बहले इस पीड में बढ़ा कर देख लीजिए होगा ओप तेस्ट दिला भी करेंगे माइट करेंगे काला जो चेपटर आज पहले कवर करेंगे बश्नल कम्पिटर क्या है इस पर बात करेंगे मुख्ये भाग देखेंगे कंप्योगी चेटर एट हैं इतने टॉपिक पहले चेपटर के अंदगर आज हम लोग करेंगे ठीक है बहुत सांदा डीटेल में नोट्स हम लोग ने कंप्लीट इसका बनाया है ताकि आप लोग को कहीं और सी राउड़ा भटकना ना पड़े पूरा बुक के फार्मेट में त्यार हो चुका है हो सगेगा तो इसका दीजे से बुक आ जाएगा मार्केट में बुक कंप्लीट हम लोग का त्यार हो रहा है या फिर आपका इसका भी पीडिया भी आपको करवा दिया जाएगा बाकि आप लोग क्लास को पूरा देखेगा हम बहुत अच्छे समझेंगे एक पॉइंट को थोड़ा सा लेंदी लग सकते आपको की थेवरी है करके लेकिन अगर आप लोग ने थोड़ा धैरी रखके 15-20 में इस क्लास को देख लिया तो आगे बहुत अच्छा बेस बन जाएगा कंप्यूटर के लिए ठीक है चलीगा तो यहां चली चलू करते हैं और इसको सेर जड़र कीजिए का क्लास को ताकि जड़र ज़र लोग हमसे जूर पाए औ क्लास होंगे जितना जादा को सिस करूंगा मैं कि आप लोग को क्लास देपाऊं वह बहता जिससे सलेक्शन हों जिससे कोश्या बन पाए ठीक है और हमारा बैच जरू जोइन कीजिएगा ताकि आपका डेली व्यापम लेवल पर आपका लेवल पता चल पाए ठीक है चलेग कंप्यूटर का विसका 20 सदी के महानुपलब्धी है कंप्यूटर आज हमारे जिवन के एक ऐसा आउस्यक हिस्सा बन गया है कि उसके विना हम अपने आपको लाचार सा समझने लगते हैं और यही सही है आज हम घर के किसी भी कोने में सास समुद्र पारवैठे से संपर्क और उसका कार्य कुछी चंड में कंप्यूटर माधम से कर सकते हैं थेवरी इसलिए पढ़ाया रहा हूं क्योंकि यह कूट में कोशन पूसता है कूट में इन्ही कोशनों को दे देते हैं ठीक है कंप्यूटर एक ऐसा विद्दूत सेयंत्र है जो प्रयोक्ता द्वारा दिए गय पर निदेशों केनुसा कारी कई करता है परिणाम करता है आज कर यूग यूग receptors कर यूग है अब विद्दूियालव मेंötर की एक विषर इक पढ़ायां जाता है आपिसची या बैंकों में कंप्यूटर बिना कारी करना संभव नहीं है तो बिद्दूता है आपका पहला ट तो टाइप करना सार्णी बनाना च्छाया चित्र का संपारन करना उपलब्द जानकारियों का विसलेशन करना और डाटा संग्रा करना यह इंपोर्टन है जानकारियों का विसलेशन करना यह भी होता है तो निमने कोंसे कारियों कंप्यूटर द्वारा नहीं किया जा सकता तो सकता होते हैं इससे दो त्रीन कोश्यम बनता है तो इसको द्याँ रखेगा इसी प्रग्राम लोग पूरा एक एक चेप्टर वाइस पूरा कम्प्रीट करेंगे थेयोरी को ठीक है चलेगा आगे बाते वालतमान में कम्प्यूटर कम्प्यूटर करने शर्कूट को गनती करना वास्ता में कम्प्यूटर का विसकार का मुल मुब उद्दे क्या है तो सिग्र करने वाला मसीन बनाना था देखें कंप्युटर जब सुरूम बनाया गया तो यह सब काम करना नहीं था उसका उध्य से केवल गढ़ना करना था वह भी एकदम सिग्र पंदू आज ना केवल गढ़ना करना बल्कि अथाह तारकिक सकती और मेमोरी के भंडार वाली म सिन बन चुकी है ठी है एक-एक से कोश्चा मने गा मैं रवा बरहों ध्यान से देखेंगए डीक-शलिए Panorama अब दूसरा तक द्रस्षा को क्या होता है इसे बीकोश्रम बनता है परस्छनल कbei आपको पूरे और अगे देखते हैं परश्टना कंप्यूटर को उप्योग घरेलू या विशेश छेत्रत तत है कार्य को ध्यान में रख किया को यार रखेगा चार चीज़ होगा एक दो तीन चार यह चारो कम्पूटर परस्टना कम्पूटर में चारो काम किया जाते हैं ठीक है छोटा-चोटा कोश्यां बनता है जिसको हम लोग गलत कर देते हैं और अब्जेक्ट्वी में नहीं दिया रहते तो उसको ध्यार नहीं द कि बेंटर मॉडम स्केर और डियो कोठीश रहते हैं यह मुझाय है यह कोर्त टौपिक आपका है उसके इक वक minutes में बनता है उसी पैटन में आब यह नोट्स आपको मार्केट में नहीं मुलेगा है हम लोग ने इसको स्पेस्लिक डिजाइन कर वाया है ताकि आपका जो ब्यापम लेवल के सिख्षक भलती लेवल के कोश्चन इसमें कवर हो जाए दिखें सीप्यू है माउस है और कीबोर है मॉनिटर तो यह मॉनिटर आपका आउटपूट डिवाइस है यह कीबोर और माउस आपका इनपूट डिवाइस है आगे देखते कम्प्यूटर पिढ़ी देखें एक दम बैतरीं तरिके से सौट में हम लोग निपड़ा रहे हैं जैसा कोश्चन आता है उसी हु यह कंप्यूटर के विकास को विविन फिडियों मी वर्गी करिद किया गया है अनुसार पांच पर से पहले आपको व्याद करनेए प्रिथम प्रिद्विक यादर रखेंगे कंच आले हैं दूसरा पीडिशर से तक उसक्तर तक पिर तीसरा पीडिया इंचान से वलत्मान त जितने हैं पच्वम पिढ़ी अभी चल रहा है माच्वी पिढ़ी ठीक है इसको ठीक को यार रखिएगा ठीक है सुरू का कम से कम एक दो तीन को पूछ देता है कई बार पूछा गया है प्रतम पिढ़ी का समय काला वधी कप के कप था त्यार रिखें पैतालीस से चपपन सब्सक्राइब करेंगे तो यह आपका पर्फेक्ट हो जाएगा ठीक है और आपके पास जो भी बुक होगा मन्थन होगा तो मन्थन से भी पढ़िएगा लेकिन ऐसा आपका ठीक है इस्टा कुछ भी नहीं पढ़ा रहें ठीक है प्रतम पिढ़ी के कम्पूटर देखते हैं पेंसिलवेनिया के दो इंजीनिया प्रोफेसर इकट और जॉन प्रथम यह दोनों नाम पूछते हैं तो यह चीज आप लोग के बुक में नहीं मिलता जनरली इसको प्रोफेसर इकट और जॉन प्रथम डिजिटल कम्पूटर के निर्मार किया था जिसमें उन्होंने वैक् और जॉन प्रथम कब कि हैं 1946 में ठीक है क्या उप्योग किया थे वैक्यूम टूप बस इतना याद रखने आपको यहीं से कोशन बनता है लंबा चावड़ा इधा पढ़ने का जोरत नहीं है यह वैक्यूम टूप का है देख लीजेगा इसी को उप्योग होता था प्रथम बीड़ी में ठीक है चलिक आगे वालते हैं ध्यान से पढ़िएगा लेंदी लाग सकता है मैं बाड़ बाड़ नहीं हूं लेकिन सेलेक्शन चाहिए दस में दस चाहिए तो आपको इसको पढ़ना पढ़ेगा इस कंप्यूटर में लगभा अठारा हज्जार वैक्यूम यह कंप्यूटर बना था एनिक तीख है इसमें कितने वैक्यूम टूब और ररजिष्टर और उप्योग किया गया था जिसको या रखी के अठारा जार वैक्यूम टूबिश्टर और लगभा निहां जोड़े थे यह यह कंप्यूटर एक बहुत भारी मसीन के समान था जिस बस इतना आपके फैक्ट हैं जो आपको याद करने हैं ठीक है तो इसको देख लिए चलेगा आगे बता है दूती पीठी में ज्यादा लंबा क्लास नहीं होगा छोटा सा क्लास होगा लेकिन वही चीज होगा जो आपके व्यापाउम लेवल में सिख्चक बती लेवल के लिए इंपॉर्टन मैं बारबब और इसलिए पूरा देखिएगा दूती वीड़ी के कंप्यूटर उननीसोच्पन से उननीसो तीर सट तक सन उननीसोटारीस में ट्रांजिस्टर की खोज ने कंप्यूटर के विकास में मतपूर भूमी का अधा की अब एक कोशन मन गया है ट्रां समझ पाएं कि पढ़ना कैसे रहता है बूप को कोशन कैसे बनेगा कहां से बनेगा यह आपके दिमाग में पलते पलते आना चाहिए उस चीज को आप हाइलाइट करें के दुबारा पढ़ पाएं यहीं उद्देश से मेरा यहां पर पढ़ाने का निती इसको में बूप को पीडिया बना के आपके गूर्प में डाल देता थिक है तो यारि रखे का टांजिस्टर कोश कब हो ही उनिससों आलतालिस में ठीक है अब वैक्यूम ट्यूप का इस्थान टांजिस्टर ले लिए पहला पीड़ी में वैक्यूमट को उप्योग किये दूसरे पीड़ी में तो मसीनों का का छोटा होने लगा पहले देखे कितना बड़ा मसीन था ठीक अठारा जर्वाकिम ट्यूब सत्तर हज्जा टांजिस्टर उसका ठीक है तो यह याद रखी का कि ट्रांजिस्टर का उप्योग कहां का होने लगा तो रेडियो में टेलेविजन में कम्प्यूटर आदी में बनाने में किया जाना है जिसका पाई नाम यह हो कि मसीनों का छोटा हो गया कम्प्यूटर के निर्मार में ट्रांजिस्टर के उप्योग से कंप्यूटर अधिक उर्जा दक्ष तिव्र वह विश्वस्नी हो गया इस पीधी के कंप्यूटर में मसीन लेंग़ेज को असेम्बली लेंग़ेज के द्वरा प्रतिस्थापित कर दिया गया तो यहां से फि क्वेटर रिवाइस हो जाएगा पूरा लाश्ट तक अगर आप क्लास देखेंगे जितना भी होगा पूरा सिलेबास आपका गंटे माँ रिवाइस कर देंगे आप एक सौर्ट नोट्स बनाते जाएए जहां जहां मैं कोश्चम बने का बहुत हो उसी वह पास लिखें तो अब कि अब एका लेंगवेज का प्रॉयकित ह dreaming लेंगवेज में कठीन बाइनरी लेंगवेज में कोड़ की जगा संचिप्ट प्रग्रामिंग को कोड लिखे जाते थे टो पहले जैसे masa bak मश्लेंगर लिखते थे तो ईसमें क्या लगते था हम लोग बाइनरी कोड का प्रय आप लोग इतने महेंगा खर्चा करके डिएट बेट किये रहते हैं लाप के जिन्दगी का एक एहम पल है तिसको आप लोग जाने मत दीजिएगा जरू हमारे जॉइन कीजिएगा हम लोग आपको पूरी जॉबदारी लेते हैं आसले का जब तक आपको जॉइनिंग नहीं हो लिए था यह दूसरे पीडियम हो गया था पहले पीडियम वैक्यून डूब दूसरे में टांजिस्टर ठीक है अब तीसरे में क्या हुआ इसके उप्योग से बहुत अधिक मातर में उर्जा उर्पन होती थी जो कि कंप्यूटर के आंत्रिक अंगों के लिए हानिकारत थी दूसरे पीड़ी में यह हमारी कमजोरी थी कि देखे अब टांजिस्टर तो लगा रही लेकिन बहुत सा टांजिस्टर लगाना पड़ा था तो बहुत सार जो विद्दूत उर्जा उसमें लगती थी उसके हमारी हानी हो रहे थी तो फिर अगला क्या हुआ हुआ फिर 1909 मे जैक केलवी ने आइसी बना दिया इंटीग्रेटेट सरकीट आइसी का प्रियोग होने लगा तीसरे पीड़ी में पहले में वैक्यूम टुप दूसरे में टांजिस्टर तीसरे में आइसी थीक है त्रांजिस्टर को कब हुआ था उसका विसकार 1948 में थीक है फिर दस साल बा बहुत सरे आइसी मिल के क्या बन जाता है एक सेमी कंडक्टर बन जाता है जिसका प्रिडाम यह हुआ कि कंप्यूटर बहुत तेज और छोटा हो गया ठीक है तो इतना ही कोश्म बनना है यहार रखेंगे चले चौटर पीड़ी में चलते हैं बहुत फास्ट करना हम लोग द अधिक मात्रा में सर्कीट को एकल चीप पर समाहिट किया गया ठीक है जिसको एल एस आई बोलते हैं लाज इसके इंडिग्रेटर सर्कीट देखिए इस पहले तो वह भी करते थे आईसी का यूज तो तीसरे पेड़ी में चालो हो गया था अब उसको एक चीप के माध्यम से एलेस आई और आपका भी एलेस, बेरीλάज सके इंडिग्रेटेटेश सर्कीट अर यूलस आइज इसके लिएं इंडिग्रेटेश सर्कीट में बहुत यहीक मात्रा में चतुरत्य पीडी का प्रथम कंप्पीटर कब आया था 1975 में प्रथम माइक्रो कंप्पीटर आया था अल्टायर 8000 ठीक है यह देखिएगा ऐसे भी एलेसाई होती है इसमें बहुत सारे देखे छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे सब भी चीज़ को इसी में समाहित कर दि कि ठीक है यह तीनों का फूल फाम पूस्ता है ठीक चले आगए बलते हैं अगे देखते हैं ध्यान से देखिए का थेवरी आपको बहुत नहीं लगना चाहिए क्योंकि यहीं थेवरी से आपका सेलेक्शन होना है अगला 1941 में IBM ने परशनल कंप्पीटर प्रस्तूत किया जि और ईसे जो एक थी में आता है जो कि आपकरिख में डिखाट इसको सबक्सक्राइब नियूंस संक्राजेब prick थी अब वलतमां की बात का अभी 1990 के बात कई बात शेुंस को पन्सम्रूड को परिभासित करना कुछ कठी होगा इस पिड़ी के computer लेखक सिक लार करके द्वारा लिखे उपन्यास अइस्पेस ODC में वर्नित HAL 9000 के समान ही है अब देखेंगे इसमें दो तिन चीज बाते हैं हमके computer exam के लिए सबसे पहले computer के एक book आती है उपन्यास आती है अइस्पेस ODC इसको याद रखेगा इस्पेस ODC यह किसकी रचना यह पूस्ता है तो इसको याद रखेगा C Clark के द्वारा एक book लिखे गए उपन्यास लिखा गया इस्पेस ODC इसमें HAL 9000 के समान ही है यह real life computer होते हैं जिसमें क्या होता है Artificial Intelligence जो अभी आप लोग देख रहे हूं Artificial Intelligence अर्थुनिक टेक्नोलाजी विज्ञान को प्योग करके इंकर निर्मार किया जाएगा यह अभी में बोले तो यह भी हुआ नहीं पंचनपीडिक निर्मार अभी चल रहा है जो आटिफिस्ट इंटिलिजेंट है न वो 55 पिडिक की जगह समरांतर प्रोसेसिंग होगी तथा इसमें सेमी कंड़क्टर टेक्नोलाजी को प्योग किया जाएगा जिसे बीना किसी प्रतिरोत के विद्दूट के प्रवाह होगा जिसे सुचना के बहाओ के गटी बढ़िएगे ठीक है अब चलिए लेपटाप के बारे में होता है दोग देखर होगे जितने आकार क्या आपको अ कमट्र वयख चीजों की बढ़िए ucionesольш्डी रहे में लेखिंगे तो बहागती चीजह ऑन चोटी होतां यह जोटा सै इस पूस्तर के समान होता है इसे उसी प्रकार खोल कर रूप्योब किया जाता है लेफटाप में ब से भीना विद्व के भी लेपटाप का प्रियोग किया जाता आप सभी इस वारे में पता है ठीक है चौथी पेडियार रखेंगे अब लेखतेए सुपरकंपुटर से कोश्षम बंदे तो उसको धुश्ष देखले सुपरकंपुटर सुपरकंपुटर की गति समानी कंपुट तुल्म में 10 गुना होती है। ने कितनी गुना होती है। यह कोश्चन भी बंद तुए रकेंगे 10 गुना यह ति अधिक जटिल कर नाओं को तो इसको बहतनी तरीके से याद कीजिए कि एक बार फिर से सुपर कंपीटर को प्योग वैज्ञानिक संस था ठीक है वैज्ञानिक जितने खोज करते वहां सुपर कंपीटर को प्योग किया जाता है मौसम के भविश्य वाड़ी में सुरक्षा चेत्रों में उर्जाय हम सकती के लिए मौडलिंग तथा जो सुरक्षा सजयानतर बनाते उसका मौडल बनाने के लिए समयच्छाओं के लिए किया जाता है सुपर कंपीटर बड़े होग किम्ती होते हैं यह देख सकते ऐसे बड़े-बड़े बाक्स से गरूप में बड़े-बड़े बनाया जाते है ठीक कंप्यूटर ने विभीन छेत्रों में अपना वर्चोस इस्थापित कर लिया कंप्यूटर कुप्योग बैंकिंग चिकित्सा यातायात संचार मौसम मनुरंजन विज्ञान सिक्षा उद्योग सरकारी कारिया आदिम होता है इस सभी कारी कंप्यूटर से भली भाती संचालित ह होती है तो आज ही क्लास में बस इतना ही पहला चेप्टर हम लोग ने इसको किये आप लोग को पता है पिछले बार हमारी भूग भी आई थी ठीक है जिसको इबूग करके हम लोग बने बेज दिया था हम मार्केट में उसको नहीं लाया थे पूरे प्रैक्टिस से थे उसी कम्टर के भी यह बुक तयार किया गया है लेकिन इसको भी मार्केट में लाएंगे हो सकेगा इसको आप लोग को फीडियाप मिल जाएगा लेकिन पीडियाप उतना उप्योगी नहीं होगे जितना आप यहां मेरे साथ समझ के कोशन कैसे बनते हैं सिक्छक बंती में अब लोग इसके बाद आइसा बड़ा पोष्ट कभी नहीं आएगा और हम लोग पूरी जावाब दर ही ले रहे हैं तो आप लोग इस नंबर में एक बार मैसज जरूर कीजिएगा सब्सक्राइब जरूर करके रखेगा ठीक है चलीगा तो सब्सक्राइब परर ही जरूर करके रखेड़ Mission